नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel RPSC with Naveen Saini में स्वागत है। विद्यार्थियों, हम आर वाई एम पी को लेकर के जो वीडियो बना रहे थे उसी कड़ी में आज अपन अगला वीडियो है वो बनाने जा रहे हैं। और इसमें जो हमारा इंटरव्यू हुआ था उसका मैं इसमें पूरा का पूरा जो शेयर करूँगा कि भाई किस प्रकार से इंटरव्यू हुआ, किस प्रकार से नहीं हुआ, वो सारा का सारा इंटरव्यू सेशन मैं बता दूँगा कि किस प्रकार से क्या है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इसमें देखिए, सबसे पहले जो दुर्गापुरा इंटरव्यू हो रहा है उसके बारे में मैं आपको लोगों को बता देता हूँ। इसमें सबसे पहले आपको एक जगह हॉल में बैठाया जाता है, वहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपको मतलब चार बोर्ड होते हैं, उन चारों बोर्ड की लिस्ट चिपकाई जाती है। फिर आपको देखना होता है कि आप, आपके नाम क्या क्या आपका सीरियल नंबर है वो नोट कर लो, और आप कौन से बोर्ड में हो वो भी यहाँ पर लिख लो कि आप कितने नंबर बोर्ड नंबर में हो, जैसे एक दो तीन चार किसमें हो। फिर उसके बाद में आपको अंदर भेजा जाता है, जहाँ पर क्या होता है कि आपके डॉक्यूमेंट हैं वो देखे जाते हैं और आपको एक फॉर्म दिया जाता है। एक फॉर्म देंगे आपको, डॉक्यूमेंट तो नॉर्मली कि भाई आपके पास क्या क्या है, वैसे तो नॉर्मली आपको नाम वगैरह और उसमें लिखोगे और वो लेके जाओगे आप फिर आगे। और आगे जाने के बाद में यहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट पूरे वेरीफाई होंगे, कितनी फ़ोटोकॉपी है आपके पास, एक एक फ़ोटोकॉपी ले रहे हैं और आपको फ़ोटो ले जाना अनिवार्य नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन डॉक्यूमेंट है वो आपके ओरिजिनल होने चाहिए। जो आप एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट ऐड कर रहे हो उनकी ओरिजिनल कॉपी आपके पास होनी चाहिए। तो वो सारे यहाँ पर वेरीफाई होंगे और उसके बाद में आपको इंटरव्यू के लिए अलग जगह ले जाया जाएगा पाँच पाँच छः छः के सेट में, और उसमें से आपको एक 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 रूम में भेजा जाता है और पाँच से छः मिनट आपका इंटरव्यू चलता है। अब ये डॉक्यूमेंट वेरीफाई होते हैं, यहाँ पर आपका एक से क्या लग जाता है, एक से डेढ़ घंटा लग जाता है। समझ में आई बात। अब इंटरव्यू में जाने के बाद क्या है, पाँच से छः मिनट इंटरव्यू है, तो उसमें क्या क्या पूछा जा रहा है, जैसे मैं बताऊँ, नॉर्मली खूब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन एक पूछा जा रहा है कि कोई भी पांच योजनाएं बताओ, कोई भी पांच योजनाएं पूछी जा रही है। और जो गर्ल्स है उनको गर्ल्स से जुड़ी हुई योजनाएं मस्ट याद करके जानी है, ठीक है। एक क्वेश्चन जैसे आपने अपना सब्जेक्ट बता दिया कि मैंने इस सब्जेक्ट में मास्टरी कर रखी है या मेरा ग्रेजुएशन इसमें, तो आपको वहाँ से जुड़ी हुई भी एक, एक दो क्वेश्चन है वो आपका आपके सब्जेक्ट से पूछा जा रहा है, बहुत ही नॉर्मल। उसके बाद में देखो, जैसे कि इंटरव्यू में पूछा गया वो बता रहे हैं, जैसे कि आ, एक क्वेश्चन पूछा कि अशोक गहलोत और नरेंद्र मोदी दोनों में से एक को वोट करना हो तो आप किसको वोट करोगे। तो इसमें आप दोनों में से किसी का भी बताओ तो उनके द्वारा चलाई गई योजनाएं, युवाओं को, युवाओं के लिए उन्होंने क्या-क्या किया वगैरह वगैरह, वो नॉर्मली आपसे आ, पूछा जाएगा कि भाई आपने इसको सेलेक्ट कर रहे हो तो इसको क्यों कर रहे हो और इसको कर रहे हो तो इसको क्यों कर रहे हो, तो ये भी पूछा जा रहा है। इसके अलावा फैमिली बैकग्राउंड का थोड़ा बहुत पूछा जा रहा है कि आपका पे-, पा-, पापा वगैरह क्या करते हैं, आपके पिताजी का आ, क्या बिजनेस है, क्या काम है वगैरह, ठीक है। तो ये चीज़ भी इसमें पूछी जा रही है। सबका इंटरव्यू लगभग लगभग कॉमन है, समझ में आई बात। और एक आप डॉक्यूमेंट अटैच कर रहे हो उसमें पूछा जा रहा है, जैसे आपने R S C I T attach किया तो पूछ लेंगे R S C I T का फुल फॉर्म क्या है, तो Rajasthan state certificate in information technology इसका फुल फॉर्म हो गया। तो अब आपको ये पूछा जा रहा है, जैसे आपने कोई एक्स्ट्रा ऐड किया तो उस डॉक्यूमेंट के बारे में पूछ रहे हैं। इसलिए आप जो भी डॉक्यूमेंट एक्स्ट्रा ऐड करें, जो भी डॉक्यूमेंट लें और वो एक्स्ट्रा ऐड करें तो उसके बारे में आपको खुद को क्या होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए कि मैंने क्या एक्स्ट्रा ऐड किया है, उसका क्या मीनिंग है, कहाँ पर उपयोग है। जैसे खेल कूद का किया तो कौन से खेल का है, उस खेल से बारे में पूछ ले। तो ऐसी चीज़ों का आपको थोड़ा ध्यान रखना है। इस प्रकार से इंटरव्यू लिया जा रहा है। समझ में आई बात? आ, और जैसे कि आपने एक वो मैरिड अनमेरिड का पूछते हैं, जैसे मान लो कोई मैरिड है तो बाद में उनसे पूछ ले कि भाई आपने वो दहेज वगैरह लिया कि नहीं लिया, फिर दहेज प्रथा को लेकर के कुछ पूछ ले, ऐसा आपसे नॉर्मली पूछा जा सकता है। एक जैसे आपका बहुत ही हाई हायर मतलब क्वालिफिकेशन है, जैसे आपके पास एमएससी वगैरह है, तो आपसे ये पूछा जाता है कि आप दूसरी कोई मतलब प्राइवेट जॉब क्यों नहीं कर रहे, तो इसमें आपको बता देना है कि हमारा इंटरेस्ट है वो इस फील्ड में है और हम तैयारी वगैरह कर रहे हैं, और प्राइवेट सेक्टर में जैसे शोषण भी ज़्यादा है, ठीक है ना, शोषण ज़्यादा है, टाइम पर पेमेंट नहीं मिलता वगैरह, तो ऐसी कई चीज़ें हैं। तो इस वजह से हमको ये काम, हम इस काम को प्रिपेयर कर रहे हैं और इसमें हमारी रुचि भी है। तो एक दो ये चीज़ है। इंटरव्यू बहुत लाइट हो रहा है, जितना आप सोच रहे हो, जैसा आप सोच रहे हो वैसा बिल्कुल नहीं। इंटरव्यू बोर्ड में तीन मेंबर बैठे होते हैं, तीन मेंबर बैठे होते हैं। हो सकता है उसमें दो जेंट्स हो एक लेडीज़ हो, ऐसे आपको एक लेडीज़ देखने को मिलेगी। हो सकता है कि तीन के तीन ही जेंट्स बैठे हो। तो इस प्रकार से आपको होगा, सामने एक नॉर्मल चेयर होगी और इंटरव्यू बोर्ड में तीन व्यक्ति होंगे जो बहुत ही आपको पोलाइटली बात करेंगे आपसे। और वैसा इसमें कोई ख़ास नहीं है, जितना आप ऐसे जितना माहौल बना रखा है ना उतना ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये मेरा एक्सपीरियंस था जो मैंने आपके साथ शेयर किया। आ, बाकी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा, हम आपके क्वेश्चंस का रिप्लाई करने का प्रयास करेंगे। तो चलिए विद्यार्थियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें।